ओम शान्ती, सत्रा, दस, दो हजार तेईस की साकार मुरली मीठे बच्चे, तुमा आत्माओं को अपना अपना रत है, मैं हूँ निराकार, मुझे भी कल्प में एक ही बार रत चाहिए, मैं ब्रह्मा का अनुभवी व्रद्ध रत उधार लेता हूँ प्रश्ण किस निश्चे के अधार पर शरीर का भान भूलना अती सहज है, उत्तर तुम बच्चों ने निश्चे से कहा है, बाबा हम आपके बन गए, तो बाप का बनना माना ही शरीर का भान भूलना जैसे शिव बाबा इस रत पर आता हूँ और चला जाता, ऐसे तुम बच्चे भी प्राक्टिस करो, इस रत पर आने जाने की आशरीरी बनने का अभ्यास करो, इसमें मुश्किल का अनुभव नहीं होना चाहिए, अपने को निराकारी आत्मा समझ बाप को याद करो गीत ओम नमोशिवाय, ओम शांती, धारना के लिए मुख्य सार, पहला राजरिशी बन, तपस्या करनी है, पुझनी अमाला में आने के लिए बाप समान सर्विस करनी है, पक्का योगी बनना है दूसरा, नौलेज बड़ी मजे की है, इसलिए रमनीकता से पढ़ना है, मूझना नहीं है वरदान वेराइटी अनुभूतियों द्वारा सदा उमंग उत्साह से भरपूर रहने वाले विग्न जीत भव रोज अमरत वेले सारे दिन के लिए वेराइटी उमंग उत्साह की पॉइंट्स बुद्धी में इमर्ज करो हर दिन की मुरली से उमंग उत्साह की पॉइंट्स नोट करो, वह वेराइटी पॉइंट्स उमंग उत्साह बढ़हाएंगी मनुष्यात्मा का नेचर है कि वेराइटी पसंद आती है इसलिए चाहे ज्यान की पॉइंट्स मनन करो या रोहरेहान करो वेराइटी रूप से जीरो बन अपने हीरो पार्ट की स्मरती में रहो तो मंग उत्सा से भरपूर रहेंगे और सब विग्न सहज समाप्त हो जाएंगे स्लोगन अपनी अवस्था को ऐसा शांत चित बना लो जो क्रोध का भूत दूर से ही भाग जाए अच्छा उम शांती आप द्रिष्टियों ही दे ते रहो बाबा सुख सागर में गहरे उतर जाओं सुख सागर में गहरे उतर जाओं हूँ पल के ना पल भर बंद मेरे इन लहरों को दामन में भर जाओं आप द्रिष्टियों ही दे ते रहो बाबा आप दे रहो बाबा आप दे रहो बाबा